प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने कारिकाल में जितना ध्यान किसानों के हित में केंद्रित किया है उतना शायद ही पहले किसी प्रधान मंत्री ने किया हूँ तब ही तो जब उन्होंने किसान सम्मान निधी की घोशना की तो यह किसानों के बैंक एकाउंट में पैसा ट्रांसफर करने की सबसे बड़ी योजना बन गई सरकार ने 2019 के बजट में इसकी घोशना की और इसे 1 दिसंबर 2018 से ही लागू किया गया इसके तहट किसानों को सालाना 6000 रुपिय की साहिता दी जा रही है प्रधान मंत्री मोदी की स्योशना से किसानों को किस प्रकार की राहत मिली है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि लोगडाउन के समय 24 मार्ट से 27 मई 2020 की अवधी में ही 9 करोड 67 लाग किसानों को 90,350 करोड रुपिय की राशी जारी की गई खास बात यह है कि पियम मोदी देश के साड़े 14 करोड किसान परिवारों तक इस योजना का लाब पहुंचाना चाहते हैं